To Official Akhtar Raheman Sir YouTube channel. एक नए वीडियो में आपका फिर से बहुत बहुत वेलकम है। टेट एग्ज़ाम के रिज़ल्ट को लेकर कुछ लोगों ने औरंगाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दाखिल किया है, मतलब याचिका दाखिल की है और औरंगाबाद कोर्ट ने जो है शासन को ये आदेश दिया है या परीक्षा परिषद को एक आदेश दिया है कि आप जो है आपका कहना हमें लेखी में दीजिए इस तरीके से। मतलब ये ये याचिका इसलिए दाखिल की गई थी कि अभियोग्यता चाचणीच्या निकालाविरोधात उच्च न्यायालयात याचिका दाखल। मतलब औरंगाबाद हाई कोर्ट में ये जो पिटीशन दाखिल किया गया है ये रिजल्ट को लेकर दाखिल किया गया है। मतलब जो लोग पिटीशन दाखिल करने वाले हैं उनका कहना है कि सिर्फ इसमें टीईटी धारक जो उम्मीदवार थे वही इसके लिए एलिजिबल थे, बाकी जो बच्चे CTET पास है या फिर जो बच्चे जो है अपंग बच्चों को कुछ इशू रहा है कि जिन्होंने बैंकिंग की प्रैक्टिस करने वाले या बैंकिंग एग्ज़ाम देने वाले बच्चों को लेकर साथ में एग्ज़ाम दिया है और नॉर्मलाइजेशन जो है परीक्षा का ठीक से हुआ है या नहीं हुआ है, ये तमाम चीज़ें जो है इन्होंने अपनी याचिका में डाले हैं। इस वीडियो में हम आपको तफसील से इसकी इन्फॉर्मेशन देंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो आसानी से मिल पाए। और डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको हमारे टेलीग्राम और WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर आपको तमाम शासन निर्णय और परिपत्रक जो है डेली वक्त वक्त पर देखने के लिए मिलेंगे। तो अभी जाकर आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp group को डिस्क्रिप्शन में जाकर ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर उसके लिंक आपको मिल जाएंगी। तो देखिए क्या कहना है याचिकाकर्ताओं का, हम देखते हैं। शिक्षक भरतीसाठी राज्य परीक्षा परिषदेने घेतलेल्या अभियोग्यता आणि बुद्धिमापन चाचणीच्या टेट निकालाविरोधात उच्च न्यायालयाच्या औरंगाबाद खंडपीठात याचिका दाखल करण्यात आली आहे. या याचिकेच्या अनुषंगाने सोमवारी झालेल्या सुनावणीत न्यायालयाने राज्य शासनाला लेखी म्हणणे मांडण्याचे आदेश दिले आहे. तो मतलब सोमवार को जो है न्यायालय ने शासन को जो है राज्य शासन को आदेश दिया है कि आप आपका कहना जो है हमें लेखी में दीजिए। उसके बाद देखिए, राज्यात तीस हजार जागांवर भरती प्रक्रिया राबवली जाणार आहे. पवित्र संकेतस्थळामार्फत होणाऱ्या या भरती प्रक्रियेसाठी राज्य परीक्षा परिषदेने I B P S या संस्थेमार्फत बावीस फेब्रुवारी ते तीन मार्च या कालावधीत ऑनलाईन पद्धतीने अभियोग्यता आणि बुद्धिमापन चाचणी घेतली. राज्यातील जवळपास अडीच लाख उमेदवारांनी ही परीक्षा दिली. ॲक्च्युली ही परीक्षा जी आहे ते दोन लाख सोळा हजार विद्यार्थ्यांनी दिलेली होती. या परीक्षेचा निकाल चोवीस मार्चला जाहीर करण्यात आला. मात्र परीक्षेच्या काठिण्य पातळी जास्त असा असण्यासह निकालाबाबत उमेदवाराकडून आक्षेप घेण्यात आला, नाराजीही व्यक्त करण्यात आली. या पार्श्वभूमीवर गेली चार वर्षे शिक्षक होण्याच्या प्रतीक्षेत असलेल्या अजय कोडेकर आणि सोपान दारवंटे ये जो है याचिकाकर्ताओं के नाम है, या उम्मीदवारांनी या निकालाविरोधात औरंगाबाद खंडपीठात याचिका दाखल केली. तो ये जो दो स्टूडेंट्स है इन्होंने अपनी तरफ से औरंगाबाद में जो है एक याचिका, एक पिटीशन डाली है. याचिकाकर्ते दारवंटे म्हणाले की अभियोग्यता आणि बुद्धिमापन चाचणी देण्यासाठी शिक्षक पात्रता परीक्षा टी ई टी उत्तीर्ण असणे आवश्यक असल्याचा नियम आहे. मात्र परीक्षा परिषदेने ही टी ई टी उत्तीर्ण नसलेल्या आणि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा म्हणजेच CTET दिलेल्या उमेदवारांना अभियोग्यता चाचणीची संधी दिली. तो इनका कहना, पहला कहना यह है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ टी ई टी में जो बच्चे शामिल है वही इस परीक्षा को दे सकते हैं. लेकिन राज्य सरकार ने क्या किया कि जो बच्चे केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा मतलब CTET पास है उन बच्चों को भी यहाँ पर चांस दिया. तसेच टी ई टी घोटाळ्यात सहभागी उमेदवारांनाही परीक्षा देण्यास प्रतिबंध केलेले असूनही काही उमेदवारांनी परीक्षा दिली. और जिन लोगों को टी ई टी की टी ई टी से बैन किया गया था उसके भी कुछ स्टूडेंट ने इस परीक्षा में अपना हिस्सा लिया, अपना योगदान दिया. साथ ही साथ अपंग उमेदवारांनी बँकिंग परीक्षाची तयारी करणाऱ्या बद-, मदतनीस म्हणून घेतले. निकालात नॉर्मलायझेशन झाले की नाही याबाबत संदिग्धता आहे. या मुद्द्यावर याचिका दाखल करण्यात आली. सोमवारी याचिकेबाबत झालेल्या सुनावणीत न्यायालयाने राज्य शासनाला बाजू मांडण्याचा आदेश दिला आहे. तो इस तरीके से इन्होंने जो भी अपने मुद्दे और इशू उठाए वहाँ पर, तो सबसे पहले इन्होंने कहा कि जो लोगों को टी ई टी से बैन किया गया था ये लोगों ने परीक्षा दी है. इनका दूसरा कहना यह है कि इसमें सिर्फ टी ई टी पास होने वाले बच्चे ही शामिल करने चाहिए थे, लेकिन इसमें जो CTET पास होने वाले बच्चे हैं उनको भी शामिल किया गया. और तीसरी बात इन्होंने कही कि जो अपंग विद्यार्थी है उन्होंने <coughs> बैंकिंग एग्ज़ाम जो हल करने वाले स्टूडेंट्स को लेकर अपनी मदद के लिए लेकर एग्ज़ाम दिया और इसका नॉर्मलाइजेशन हुआ या नहीं हुआ इसमें भी कन्फ्यूजन है. ये तमाम चीज़ें इन्होंने अपने, अ, याचिका में डाली है. और इसको जो है अब श-, कोर्ट ने, औरंगाबाद हाई कोर्ट ने ये कहा है कि जो भी है सरकार को अपना, अ, जो है अपना पक्ष रखने का एक मौका दिया और इसकी, इससे जुड़ी जो भी अपडेट हमको आती है हम तुरंत आपके सामने लेकर आएंगे. इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है. वीडियो बेहद अच्छी है और बेहतर लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना है. अगर आपके कुछ सवाल है इससे जुड़े तो आप हमें, अ, कमेंट्स करके बता सकते हैं. मिलते हैं अगले वीडियो में किसी बेहतर अपडेट के साथ. खुदा हाफिज़.